Hello friends, welcome to imaTrader. इस वीडियो में हम बात करेंगे modicare well noni juice के फायदे और नुकसान। जानने से पहले नोनी क्या होता है ये समझ लेते हैं। नोनी एक फल है जो अफ्रीका और साउथ ईस्ट एशिया के ट्रॉपिकल रीजन में पाया जाता है। नोनी के स्वास्थ्य को लेकर बहुत सारे फायदे हैं और वैज्ञानिकों ने रिसर्च से इनकी पुष्टि भी की है। नोनी के फल के रस को नोनी जूस कहा जाता है, जिसके हजारों प्रोडक्ट आपको भारतीय मार्केट में देखने को मिलते हैं। नोनी जूस के सीमित उपलब्धता और कम जागरूकता के कारण इसका प्रयोग काफी सीमित है। modicare भी उन्हीं में से एक कंपनी है जो अपनी किफायती दाम में नोनी जूस उपलब्ध करवाती है। modicare के नोनी प्रोडक्ट का नाम वेल noni juice है। modicare लिमिटेड का कहना है कि वे अपने प्रोडक्ट में कोकून, एक रासायनिक पदार्थ, डालती है जिससे साइड इफेक्ट व नकारात्मक प्रभाव कम होता है। इसके साथ साथ पाचन अच्छा रहता है। फायदे। modicare well noni juice के बहुत से फायदे हैं। यह फायदे आपको अन्य कंपनियों के नोनी प्रोडक्ट में भी देखने को मिलेंगे। इनमें से कुछ नीचे हम बता रहे हैं। दिमाग। modicare का वेल noni juice एक एंटीऑक्सीडेंट है जो दिमाग की सोचने की शक्ति को बेहतर बनाता है। नोनी जूस शरीर में सेरोटोनिन, मेलाटोनिन हार्मोन्स की संख्या को बढ़ाता है। सेरोटोनिन तनाव, चिंता को कम करता है और मन को खुशहाल रखता है। मेलाटोनिन नींद को बेहतर और गहरी करता है। नोनी जूस एक मेमोरी बूस्टर के तरह काम करता है। इसका नियमित सेवन से अल्जाइमर, डेमेंटिया जैसे गंभीर बीमारियां नहीं होती, अगर है तो उनसे लड़ने में मदद करता है। हृदय। modicare noni juice का नियमित सेवन हृदय को स्वस्थ और तंदुरुस्त रखता है, हाई ब्लड प्रेशर को सामान्य रखता है, जिससे हार्ट अटैक का चांस काफी कम हो जाता है। आर्टरी में जमे हुए प्लेक को हटाता है। यह खून की अम्लता कम करता है, जिससे रक्त से जुड़ी अधिकतर समस्याओं से निजात मिलता है। ये एल डी एल को हटाता है। पाचन तंत्र। modicare well noni juice में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है, जो खाने को पचाने में मददगार है। फाइबर के कारण कब्जियत, खट्टी डकार, जलन होने जैसे समस्याओं से राहत मिलता है। ये पेट में अल्सर को भी ठीक करता है। पेल्विक जोन। ये शुक्राणु को शरीर में बढ़ता है। वीर्य संबंधित रोगों में भी मददगार साबित है। पाइल्स, भगंदर से बीमारियों में आप इसका उपयोग मेडिसिन के साथ कर सकते हैं। स्त्रियों के पीरियड से जुड़ी समस्याओं में भी ये असरदार है। प्रतिरोधक क्षमता। ये एक एंटीऑक्सीडेंट है जो शरीर में प्रतिरोधक इम्यूनिटी क्षमता बढ़ाता है। ये शरीर को भिन्न fungal, viral and bacterial infection से लड़ने में मदद करता है। ये शरीर में ताकत, सहनशीलता को बढ़ाता है। ये कुछ खास सेल्स को बढ़ाता है जो इम्यूनिटी में एक खास भूमिका अदा करते हैं। बाल और त्वचा। noni juice त्वचा में निखार लाता है और कोमल बनाता है।
ये बहुत सारे त्वचा रोगों जैसे एक्ने, कील मुहासे, सोराइसिस को ठीक करने में काफी असरदार है। यह शरीर में हाइड्रेशन को बनाए रखता है, जिससे स्किन में चमक आती है। नोनी बाल को मजबूत और मुलायम बनाता है। अन्य लाभ, ये एक नेचुरल एनाल्जेसिक, दर्द कम करता है। ये अर्थेरिटिस, सोरायसिस को ठीक करता है। एक परीक्षण में यह पाया गया कि इसकी दर्द कम करने की क्षमता कई एनाल्जेसिक जैसे हाइड्रोकोर्टिसोन से कई गुना ज्यादा है। noni juice में एंटी कैंसर गुण भी है। यह डायबिटिक मरीजों के लिए वरदान है। ये खाने की ग्लूकोज स्तर को नियंत्रित करता है, शरीर की ग्लूकोज को पाचन करने की ताकत को बढ़ता है और इंसुलिन हार्मोन को नियंत्रित करता है। noni juice बुढ़ापा जल्दी आने नहीं देता है। ये शरीर के फ्री रेडिकल को कम करता है, जो एंटी एजिंग में असरदार है। यह घाव को जल्दी भरने मदद करता है। खुराक, नोनी को सुबह खाली पेट सेवन करना चाहिए। अगर आप सुबह नहीं कर पाते हैं तो अन्य समय पे भोजन और नोनी सेवन के बीच में कम से कम पैंतालीस मिनट का अंतर होना चाहिए। अगर आपको कोई बीमारी है तो डॉक्टर के सलाह बिना इसका प्रयोग ना करें। ये पाचन में थोड़ा भारी होता है, इसलिए इसका ज्यादा सेवन नहीं करना चाहिए। आठ से अठारह उम्र के लोगों को आधी डोज आठ से दस मिलीलीटर लेना चाहिए। अन्य लोग तीस मिलीलीटर तक इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके उपयोग करने के साथ आप दैनिक रूप से व्यायाम, योग या कोई शारीरिक श्रम करें। अगर आप इसका प्रयोग करते हैं तो दिन भर ज्यादा से ज्यादा पानी पीजिए। एक इंसान को अपने वजन का पाँच परसेंट पानी पीना ही चाहिए। सावधानी, modicare well noni juice के सेवन में आपको कुछ सावधानी रखनी चाहिए। नीचे कुछ परिस्थिति है जब आपको इसका सेवन नहीं करना चाहिए। गर्भवती महिलाएं, डायरिया, किडनी दुर्बलता, जिनका पाचन बहुत खराब है वे भी इससे दूर रहे। कीमत, modicare well noni juice के एक लीटर पैक की कीमत पाँच सौ पचास रुपये है, जो इसकी एम आर पी है। वहीं डिस्ट्रीब्यूटर के लिए इसकी कीमत अलग होगी। फ्री डिस्ट्रीब्यूटर रजिस्ट्रेशन के लिए कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमें उम्मीद है कि यह post Modicare well noni juice के फायदे, नुकसान व कीमत आपके लिए मददगार होगी। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव modicare के नोनी प्रोडक्ट पर है तो हमें कमेंट में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करो। Thank you.